हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel rcktechvlog में। तो दोस्तों इस video में बात करेंगे mahtari vandana yojana में फॉर्म अप्लाई कैसे कर सकते हैं अपने फ़ोन या लैपटॉप से घर बैठे। तो दोस्तों बने रहिए video के अंत तक, step by step जानेंगे सारा कुछ इसमें कैसे क्या किया जाता है और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट यहाँ पे लगते हैं। तो सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र पे Mahtari Vandan C G state G O V dot in open करेंगे। जैसे ही यहाँ पे सर्च करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाता है। यहाँ पे दोस्तों नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे आपको सारी जानकारी मिल जाती है, जो कि इस योजना के बारे में यहाँ पे आप रीड कर सकते हैं, क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपके लगने हैं और यहाँ पे कौन-कौन से यहाँ पे नियम को फॉलो करना है। इसके बाद यहाँ पे आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों फॉर्म अप्लाई करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको थ्री डॉट दिख रहा होगा, जो कि इस सर्कल में आपको देखने को मिल जाता है। जो यहाँ पे आपको ये थ्री डॉट दिख रहा है, सिंपली आपको यहाँ पे ही क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपके पास यहाँ पे मुख्य पृष्ठ, आवेदन एवं भुगतान की स्थिति, सामान्य प्रश्न, आवेदन पत्र, शपथ पत्र और यहाँ पे सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। तो आपको सिंपली यहाँ पे लास्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है, हितग्राही लॉगिन ऑप्शन वाले पे। तो यहाँ पे जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे तो आपके पास कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाता है। यहाँ पे आवश्यक दिशा निर्देश आपको देखने को मिल जाता है। तो आप इस निर्देश को फॉलो करके आप यहाँ पे आवेदन सफलतापूर्वक कर पाएंगे दोस्तों। तो जैसा तो दोस्तों नीचे वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है, मैं अपनी सहमति प्रदान करती हूँ या करता हूँ वाले ऑप्शन पे। जैसे ही दोस्तों यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके पास ये वाला पेज ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं mahtari vandana yojana लाभार्थी लॉगिन ऑप्शन आपको मिल जाता है। डेट आज की आपको सेवन जीरो दो ट्वेंटी फोर यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको सिंपली क्या करना है, अपना मोबाइल नंबर एक यहाँ पे इंटर कर लेना है जो आपके पास अवेलेबल हो और आपका पर्सनल नंबर हो या आपके फैमिली का कोई पर्सनल नंबर हो जो चालू स्थिति में हो। तो यहाँ पे जैसे ही आप अपना मोबाइल नंबर इंटर करेंगे, then यहाँ पे आपको कैप्चा इंटर कर लेना है। कैप्चा इंटर करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ओटीपी भेजे पे सेंड कर देना है दोस्तों। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड हो जाएगा। Then दोस्तों वो ओटीपी आपको यहाँ पे सिंपली डन कर लेना है। तो जैसा कि यहाँ पे आपको एक मैसेज दिख रहा होगा, मेरी ओटीपी इस तरीके से आ गई। इसी तरीके से आपकी ओटीपी आएगी। तो यहाँ पे आपको ओटीपी इंटर कर लेनी है दोस्तों। ओटीपी इंटर करने के बाद दोस्तों यहाँ पे कैप्चा आपको जो नीचे दिख रहा है येलो सर्कल में, वो ये कैप्चा यहाँ पे इंटर कर लेना है फटाफट से। इंटर करने के बाद दोस्तों यहाँ पे सबमिट करें वाले ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ इस तरीके का आपके पास फेस खुल जाता है। यहाँ पे हितग्राही की जानकारी प्रदान करनी होती है। तो दोस्तों यहाँ पे आवेदिका का प्रकार क्या है, आपको यहाँ पे सिंपली क्लिक कर लेना है। जैसे ही क्लिक करेंगे विवाहित, विधवा और परित्यक्ता और तलाकशुदा आप जो भी है ऑप्शन यहाँ पे चूज़ कर लेना है दोस्तों। तो इन ऑप्शन में आपका जो भी ऑप्शन है यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। Then दोस्तों यहाँ पे आवेदक की स्थित डेट यहाँ पे ऑलरेडी सेलेक्ट हो जाती है और फिर आवेदिका का नाम जो आधार कार्ड पे हो वो यहाँ पे इंटर कर लेंगे। फिर उसके पति का नाम क्या है यहाँ पे दोस्तों वो इंटर कर लेंगे दोस्तों। इंटर करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आवेदिका के पिता का नाम क्या है वो यहाँ पे इंटर कर लेंगे दोस्तों। उसके बाद दोस्तों फिर नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आवेदिका की जन्म तिथि क्या है, तो यहाँ पे जो भी जन्म तिथि हो डाल लेंगे। फिर जन्म तिथि के सत्यापन हेतु फोटो कॉपी यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। फिर आवेदिका की जात क्या है, वो किस कास्ट से है, ये वो यहाँ पे कास्ट सेलेक्ट कर लेंगे दोस्तों। Then दोस्तों आवेदिका का वर्ग क्या है यहाँ पे सिंपली सेलेक्ट कर लेंगे दोस्तों। तो यहाँ पे जन्म प्रमाण पत्र, आधार कार्ड, मतदाता परिचय पत्र, जो भी आपके पास यहाँ दसवीं की अंक सूची, जो भी डॉक्यूमेंट अवेलेबल हो, लाइसेंस, ड्राइविंग लाइसेंस, वो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। Then यहाँ पे दोस्तों आप किस कास्ट से हैं यहाँ पे वो कास्ट यहाँ पे आप चूज़ कर सकते हैं। Then दोस्तों यहाँ पे आप आवेदिका की पिछड़ी वर्ग की जन्म जात श्रेणी सेलेक्ट करेंगे, यस या नो पे। फिर यहाँ पे दोस्तों आपको किस ज़िले से आप बिलोंग करते हैं यहाँ पे अपना ज़िला सेलेक्ट कर लेना है। Then दोस्तों यहाँ पे आपको किस क्षेत्र से, ज़िला क्षेत्र से है वो क्षेत्र यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, ग्रामीण या शहरी जो भी है। फिर आपका ब्लॉक यहाँ पे जिस भी ब्लॉक से बिलोंग करते हैं यहाँ पे ब्लॉक सेलेक्ट कर लेंगे। जब दोस्तों यहाँ पे ये फॉर्म अप्लाई करेंगे तो आपको सारे ऑप्शन यहाँ पे ओपन होते हुए मिल जाएंगे। Because मैं आपको वीडियो बताने के पर्पज़ से बना रहा हूँ तो यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे परियोजना क्या है सेलेक्ट कर लेंगे। फिर आप किस सेक्टर से बिलोंग करते हैं यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। फिर गांव वार्ड आपका क्या लगता है यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे दोस्तों। फिर यहाँ पे आंगनबाड़ी केंद्र आपका क्या लगता है यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे दोस्तों। यहाँ पे फिर दोस्तों यहाँ पे पैन कार्ड नंबर आपका क्या है, आवेदिका का आधार नंबर यहाँ पे इंटर कर लेंगे। फिर पति का आधार नंबर यहाँ पे इंटर कर लेंगे दोस्त। तो यहाँ पे दोस्तों पैन कार्ड नंबर और यहाँ पे पति का भी पैन कार्ड नंबर इंटर कर लेंगे दोस्तों। फिर वैकल्पिक मोबाइल नंबर, जो आपका मोबाइल नंबर पर्सनल हो यहाँ पे इंटर कर लेंगे दोस्तों। इंटर करने के बाद दोस्तों यहाँ पे राशन कार्ड नंबर यहाँ पे अपना डाल लेंगे, या अपने फैमिली का जो भी राशन कार्ड नंबर है उसका यहाँ पे इंटर कर लेंगे। राशन कार्ड का नाम, जो राशन कार्ड धारी का नाम है राशन कार्ड पे, वो यहाँ पे इंटर कर लेंगे दोस्तों। Then दोस्तों यहाँ पे हाँ वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है।
क्या आवेदिका के परिवार का कोई सदस्य भारत सरकार द्वारा अथवा राज्य सरकार राजकीय विभाग में मंडल में स्थायी रूप से कार्यरत है, यस या नो पे? तो नहीं पे क्लिक कर लेना है दोस्तों। क्या आवेदिका ऐसी पेंशन भोगी है जो मासिक पेंशन प्राप्त करती है, यस या नो? तो नो वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। तो दोस्तों ये वाले फॉर्म नो नो पे आपको चूज़ कर लेना है। देन दोस्तों यहाँ पे आ जाता है आपका आवेदिका के बैंक अकाउंट की डिटेल। तो यहाँ पे जिस नाम से यहाँ पे आवेदन कर रहे हैं उसका यहाँ पे बैंक अकाउंट नाम डाल लेंगे दोस्तों। फिर I F C D code यहाँ पे उसका इंटर कर लेंगे। फिर बैंक खाता यहाँ पे उसका इंटर कर लेंगे दोस्तों। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो फाइल का प्रकार आपका जीपीजी या जीपी, ईजीपी या पीएनजी में होनी चाहिए, जो कि आपकी 100 केबी की फाइल होनी चाहिए Aadhaar card, PAN card, ration card की। तो यहाँ पे आप सिंपली चूज़ फाइल पे क्लिक करके वो डॉक्यूमेंट अपने अपलोड यहाँ पे कर सकते हैं दोस्तों। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे जैसे कि चूज़ फाइल पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको ये गैलरी सेक्शन में पहुँचा देती है साइट। तो यहाँ से आप अपने डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं, पैन, राशन और आधार बैंक, तो यहाँ से अपलोड कर सकते हैं दोस्तों। फिर दोस्तों यहाँ पे निवास संबंधित सक्षम अधिकारी द्वारा जारी प्रमाण पत्र अपलोड करने होते हैं, जैसा कि आपकी निवास प्रमाण पत्र हो गया, आय प्रमाण पत्र हो गया, या अगर नहीं बना है तो आप सीएससी केंद्र से बनवा भी सकते हैं। देन दोस्तों यहाँ पे आवेदिका का फ़ोटो अपलोड करना होता है, राशन कार्ड अपलोड करना होता है, फिर यहाँ पे दोस्तों पैन कार्ड अपलोड कर सकते हैं। देन दोस्तों यहाँ पे अपने पति का भी यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं पैन कार्ड, और यहाँ पे विवाहित होने का प्रमाण पत्र अपलोड करना होता है दोस्तों। इतना सारा कुछ करने के बाद दोस्तों नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे आपको ये जो आपको एक सर्कल दिख रहा है तो ये सर्कल पे आपको क्लिक कर लेना है। मैं इस फॉर्म के साथ अपना आधार प्रस्तुत जमा करता हूँ या करती हूँ वाले ऑप्शन पे टिक करके आपको फाइनली सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है दोस्तों। तो यहाँ पे जैसे ही सबमिट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो आपका फॉर्म ये अप्लाई हो जाएगा। तो दोस्तों आई होप आपको ये जानकारी हमारे द्वारा बताई गई अच्छी लगी हो। अगर दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक शेयर ज़रूर कर देना। अगर चैनल पर हमारे नए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, जैसी कि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो की अपडेट आपको आपके फ़ोन पे सबसे पहले हमारे चैनल के थ्रू मिलती रहे दोस्तों। तो जैसे ही यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास एक नोटिफिकेशन आ जाएगा, उसे आप कॉपी करके रख सकते हैं या प्रिंट आउट इसका करा सकते हैं दोस्तों। धन्यवाद।